तो law of attraction का जो पहला बहुत बड़ा रूल है कि मैं अपने दीवन का खुदी निर्माता हूँ यह आप लिख सकते हैं I am the creator of my own life हम अपने विचारों से मैं मेरे जीवन के लिए स्वाइम ही responsible हूँ मैं मेरे जीवन के लिए स्वाइम ही responsible हूँ और आज से आज से मैं अपने जीवन की कौन रूप से जिम्मेदारी लेता हूँ मैं एक पावर्फुल और सशक्त मैं पावर्फुल और सशक्त इंसान हूँ जो जीवन में पॉजिटिव ये लिखी एक अप्रीवन के लिए लिखी अप्रीवन के लेता हूँ ये affirmations हैं मैं जीवन में मैं एक पावर्फुल इंसान हूँ सब लोग लिख रहे हैं क्योंकि ये important चीज़े हैं आपकी life में ये affirmations हैं इन पे दीरे दीरे बताऊंगे कैसे काम करना है मैं एक पावर्फुल इंसान हूँ और अपने जीवन में positive changes ला सकता हूँ या ला सकती हूँ तो लोग जैसे कि हम सब को पता है लोग ग्राविटी के बारे में सब को पता है गुरुताव आकर्शन का नियम सब को पता है कि एक कोई भी चीज उपर फेको तो नीचे आती है सब को पता है तो इस नियम को कोई तोड़ नी सकता कि जो उपर फेकेंगे वो नीचे ही आएगा इसी तरह से जीवन के भी नियम है जो हमारे जीवन को चलाते है अब प्रिथवी का नियम है ताकि हम लोग balance बनारा प्रिथवी पे हमारा हम लोग चल फिर सके इसी तरह से नेचर में law of attraction है law of attraction का जो नियम है आकर्शन का नियम वो नियम जो है हमें जीवन में जो हम प्राप्ट करना चाहते हैं वो प्राप्ट करने की शक्ति देता है अब जो अगर आप देखो कहते हैं कि मानफ सवर शक्ति शाली है पर मात्मा ने जितने भी जीव बनाए है उन में से सबसे शक्ति शाली कौन है हम इंसान है क्यों हमें शक्ति शाली क्यों कहा जाता है इंसान क्यों सबसे शक्ति शाली है बताये कोग की लबेंच एक कोना बटन करना पाद है अपने आपको अपで आपको क्योंकि हम जीवन को में चिंद कर सकते हैं आए जीषीव बना सकते हैं अच्छा बना सकते हैं बूरही बना सकते हैं क्योंकि परमात्ना ने यह शक्ति जो सिर्फ इंसान को और झावर्ह नहें जीता है उसका लेमितशन है १क्षक कैका कपसे हों लोग वह एलाग पोड़्शन है हां जी पूलिये रह अच्छी फेर हम भर भर बदल सकते हैं हम ज边 में बदला नहीं चिलुए है अब मैं एक वो बोलूँगी और आप मुझे उसका अर्थ बताएंगे हैं निह दूसमे है और आपने सुना है और विस किसने सुना है जलसी ने सुना है जोती जी ने दूना है तुर्टी जी जी ओना इसका अर्थ क्या होता है मैं भगवान इसकते ह। मैं ब्रववान हूँ बन नहीं सकते हूं मैं प्र हूं मैं परमात्मा हूं मैं भगवान क Spaß Junrom मैं ब्रहुपन, मैं रिटर भ्ह्माजी क्या हम? लीटियेशन उन्प काम है प्रत करना दोने शिष्टि का निर्माद करा तो एहम ब्रहमास्पी का मतलब है कि मैं ब्रहम हूँ, मैं क्रियेटर हूँ और मैं create कर सकता हूँ तो हम create कैसे करते हैं? इंसान creation कैसे करते हैं? बताएए हाँ जी व्रिंदा जी बताएए व्रिंदा जी बोलिए आप unmute करिए अपने आपको हम क्रिएट कैसे करते हैं अपने जीवन को थोड़ा सोची बहां बताईए कोकी लबेन हम कीशी के अच्छे गुण देखते हैं तो हम अच्छे ला सकते हैं हमारे जीवन में बिलकुर और बुरा भी बन सकते हैं बूरे के साथ रख कर बताईए कैसे क्रिएटर क्रिएशन कैसे होती है हां जी वरिंदा जी बूलिए हां एक्चुली ऐसा है के मानव जाती को बगवान ने बुद्धी दिये दी है सबसे वह बात अलग है बाकी प्राणियों से वह बुद्धी के हिसाब से कुछ भी उनके इन्वेंट करना है तो वह कर सकते हैं इसलिए वह यह बातो ठीक है पर क्या चीज क्या चीज क्रेशन करती है हां जी प्रतिमा जी बोलिए हमारी सोच से हमारे एक्शन से हां कुछ-कुछ और बताइए सोच और एक्शन राइट कोई और जातिन जी कहना चाहते है मैंडम नेससिटी इस दे इन्वेंशन आप मदर जरूरियत हमारी हमें प्रीटिए करेक्ट सब डोग आस्पास है पर अकुरिकली हां जी कौन प्रोलिए अच्छली मैं सिंपल साही एक्शंपल देजिए आम आडिबल यू और अडिबल जैसे इस लॉगड़न में हम लोगों को बहुत लॉस हुए है हम चाहते तो दुखी रह सकते थे वो क्रिएट कर सकते दुखी रहना पर आज हम एक साथ बैटे हैं और इपनी अची अची चीजे सीख रहे हैं और हमें लिए यह क्रिएट किया हुआ unravel से उपर क्रिएट किया है किस चीज से क्रिएशन होती आपने लिए इक सब्ढ़ करिएषण होती चलिए मैं बता देते हो अधर अधर वाम इस शब्ड जो शब्द होता है शब्द आपने सुनाओं पंजाबी में शब्द कीतन होता है तो जो शब्द होता है उससे आप create करते हो, जो word बोलते हो, जो हमारे मूँ से शब्द निकलता है, या जो word, जो शब्द हम सोचते हैं, जो हमारी सोच है वो भी एक शब्द है, तो शब्द जो है वो creation करता है, जो भी शब्द हम बोलते हैं, जो हम अपने आपको हर समय बोलते चुर्फ जूचे रहते हैं और उसे एक अमोशन जनरेये होता है तो शब्द में बड़ा सोगे हो कि जो भी जुबान पर सरस्वती स्थारस्वती भी होती है कि अभिटने लोगों ने दादी अदर से सुनाए कि सो समझ के बोलो मुपेश जुबान पे सरसर वती बैठी है कब पूरी हो जाए कोई नहीं जानता सबने सोना हुआ है बच्पन से तो ये बड़े लोगों की विज्डम है ना उनको पता था कि जो हमारी जुबान है जो हम बोलते हैं जो हमारा शब्द है कभी भी पूरा परमात्मा कर सकता है तो शब्द जो है जो हमारी थौड्स हैं हमारे इमोशंस हैं जो हम मन में सौचते रहते हैं वही manifestation का रूप ले लेते हैं तो आपने एक कहानी मैं आपको बताना चाहती हूँ, ओलिवर और विल्बर राइट ब्रदर्स का आपने किसी ने नाम सुना हुआ है? एरोप्लेन में कितने लोग बैठे हुआ है? सब लोग बैठे है, जाता है लोग बैठे है, तो आपको पता है, एरोप्लेन का आविशकार किस ने किया था? ओलिवर और विल्बर राइट ब्रदर्स ने, ये शायद उननीसवी सदी की बात है, कि वो जो है ओलिवर और विल्बर राइट ब्रदर्स छोटे थे, साथ-एट साल के बच्चे थे, और वो अक्सर सोचते थे कि पक्षी उड़ते हैं, पक्षीों को उड़ते हुँ देखते थे, तो कहते थे कि क्या हम भी उड़ सकते हैं, और उनके मन में भाव आया, कि हमने उड़ना है, पक्षी की बाती, एक फ्रीडम के, पक्षी फ्रीडम होती है न, पास उड़ने की freedom होती है, तो हमने उड़ना सीखना है, हम उड़ना चाहते हैं, हमारे भी काश्च पंक होते हैं, तो छुटपन से उनको लग गई कि भाया, अब हमें तो कुछ ऐसा ढूनना है कि हम उड़ पार, तो उन्होंने किताबे पड़ी research करी, aerodynamics, मतलब उड़ने के क्या-क्या नियम होते हैं, पंकों को कितना pressure उन पर पढ़ना चाहिए, कि वो उड़ सकते हैं, किस तरह का, तो उन्होंने aerodynamics का अविश्कार कर डाला, उसको समझ लिया, उसकी discovery, जो भी आप कहें, discovery थी या invention थी, उन्होंने कर लिए, और पहला एरोप्रेन बना लिया, कितना बड़ा विशकार है, वो हमारी ट्रावलिंग इंड़्लिंग में, उससे पहले तो गोडों पर जाते थे, गोडों पर बैलों पर जाया जाता था, और एक कॉंटिनेंट से दूसरी कॉंटिनेंट में जाना इतन जातेजिन सतेजिनित लित में, जातेजिए बैल Susi'da Drone TalkSatij after Drone जीवन में उरना है, तो हम जीवन के क्योंकि निर्माता है, हम जीवन के creator एहम ब्रहम मास्मिय है, ब्रहम हूँ, मेरा शब्द जो है, ब्रहम वाक्य है, कहते हैं ब्रहम वाक्य है, और आपने देखा होगा पहले रिशी मुनी आशिरवाद देते थे थे जा, ये हो जाए, और ह हो जाता था तो हमारे अंदर सब के अंदर वह काबलियत है manifestation की ईश्वर ने हमें अपने रूप में बनाया है तो आपने देखा हुआ कि मंदिरों में मूर्तिया हैं तो वह बिल्कुल हाथ पाओ नाक इंसानों जैसे ही होते हैं हमारे भगवानों के भी और उसका एक मकसद यही था कि हम भी वह बन सकते हैं जो परमात्मा या भगवान या तृष्ण या राम है हर किसी में वो बीज है, हर किसी में राम बसता है, तो वो राम क्रिएट कर सकता है, हम अपनी लाइफ में क्रिएट करी रहे हैं, ये बात आपको पता हो या ना पता हो, पर हम सब क्रिएट करी रहे हैं, जब से हम पैदा हुए हम सब ने क्रिएट कर अपनी जीवन में, तो किसी ने सोचा मैं इंजीनियर बनना चाहता हूं तो वो इंजीनियर बन गया क्योंकि law of attraction तो काम करता ही है अगर आपको हमने law of gravity के बारे में नहीं पढ़ा तो भी gravity अपना काम कर रही है इसी तरह से law of attraction भी काम कर रहा है अब तो आप लोग कि किन कि लोगोंने क्या-क्या create कर अपने जी ओने आप सब ने create रहा है बोट आपको awareness नहीं कि हमने create करा है तब वोत भूषत है यह तो ऐसी हो गया पहग्वान की मरजी थी ऐसी नहीं हुआ तो बताईए कौन कुन शेयर करेगा कि आपने क्या-क्या क्रियेशन करा अभी मेरा प्रेशन शायद किसी को क्लियर नहीं हुआ देखिए जैसे मैं आज से तीस साल पहले मेरे मन में एक भाव आया, विचार आया मैंने अपने अपको शब्द दिया कि मुझे अपने पाउं पे खड़ा होना है और मैं उस समें बीएस्टी करके चुकी थी और मुझे इंटरस बिल्कुल एकटेमिक्स में नहीं था तो मेरी टीचर थी Elena जिनकी मैं तरचा कल करी थी कि मेरे को Elena जैसा बनना है मेरे को घर पेठे बैठे लोगो को कुछ दिखाना है जैसे वो सिखाती है लोगो की लाइफ में रिलेशंचिप अच्छा करती है पीस्फुल बनाती है तो मुझे कुछ ऐसा चाहिए तो असके लिए मुझे क्या करना है मुझे यह सीखना है तो मैं वैसे वैसे बनती गई तब मुझे लोगो अपने लुगों पहन ayudar तो मैं अपनी पनु पहलों बन गई just तो ऐसी आप लोगों ने भी अपनी लाइफ में क्रियेशन्स करी हैं बहुत सारी तो आप अपनी क्रियेशन्स के बारे में बताईए जिनको थोड़ा समझ में आया है हां जी जुटी जी बताईए जै जुटी मैंडम मैं भीकोम करती थी तो जहांगी राट गैलरी में पैंटिंग देखने जाती थी तो मुझे इतना अच्छा लगता था कि मुझे ऐसा पैंटर बनना है और तभी तो एसा कोई था नहीं कि सिखाए कुछ लेकिन जनुन था कि मैं भी एक जिन में ऐसी पैंटिंग बनाऊंगी और मेरी पैंटिंग जहांगी राट गैलरी में होनी चाहिए तो फिर मेरी पढ़ाई खतम हो गए लेकिन उमन में जनुन था कि नहीं यह मैं कभी सिखूंगी मेरी भी एक बार होनी चाहिए और उसके छे साल बार मेरी पैंटिंग उदर लगी मैं अपनी आप प्राई किया और फिर मेरी दो पैंटिंग उदर लगी थी तभी मुझे बह आप सबने क्रिएट करा है आप सब बहुत पावफुल हैं और कोई शेयर करेगा आप में में शेयर करूंगी जी बताएए अजैसे हमारा परिवार काफी हम लोग हमेशा में हाउस वाइफूद पर तुमुझे हमेशा लगता था कैसे बिजनेस में बिजनेस करूंगी बच् से हमारे घर में लड़कियों को कोई चीज में आगे बूलने के लिए इंटरॉप करें आपका नाम नहीं समझ पा रही हूं नाम क्या है अप राज कुमारी है मैं अच्छा मैं आपको देखने पा रही हूं राज कुमारी जी तो वो वीडियो में और इस्टार्ट नहीं कर आपके तोरह ओए और आपके तोरह ओफ किया हुआ है मैंने इस्टार्ट करने का कोशिस किया पर वो नहीं हो रहा है you cannot करती डाष्कुआजी देख रहा हो आप क्या करते है राष्कुमारी जी शेर कड़ोड राकला का फ्रीर थि ने पाल से इंदा अब है दोन धुटर है जूं róż करके एक जगह है जिटी है तो मेरी इंडस्ट्री अपने ओन करती थी अभी बच्चे चलाने लग गए तो मुझे लगता था पापा लोग को बोलती थी कि मिझे बिजनेश चलाना है तो बोलते थे नहीं तुम उधर रहो अलग रहो या कुछ उसमें इंभॉल्ब नहीं होने पापा लोग या कोई भी बेठते हैं उस पर बेठना है और डिसीजन लेना है तो पता नहीं जैसे सब चीज मिलते गया हर चीज मिलते गया या कुछ भी और में उसकी बन भी गई और हमेशा चलाया भी मेने 15-20 साल तक बहुत ही अच्छा से चलाया सब कुछ किया अभी बहुत ही अच्छा सक्सेस्फुली जो भी लोग मिलते भी थे तो सब काफी सक्सेस्फुली चलाया उसमें आप डाउंस भी देखे सब कुछ किया तुछ करा मुझल आप चेर्मेन बन गई है यह मतला बस मन की इच्छा के कारण हाँ मन की इच्छा के कारण हाँ मन की जाते हैं कुछ आपका हाथ कड़ा हुआ है अपकी साउंड नहीं आ रही आपको अन्म्यूट करना पड़ेगा के लाजी अन्म्यूट करिए अपने आपको गवर्मन्न सर्विस से रिटाइड हूँ जी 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 ऑल इंडे रेडियो में करता था मैं काम नाइंटीन मुझे बहुत डर लग रहा था कि मैंनस डिग्री टेंपरेचर जा रहा था मैंनस 12 तक जा रहा था लेकिन हुआ पहुंशने के बाद जो है ओंफिटेंस आया और हमने वो ठाई महीने रहे वहां पर उस चीज से आज तक हमारे अंदर यह है कि भई हम विंटर से नहीं डरते कि अधर टेंपरेचर कहीं भी चला जाया मैंनस 12 अलदात में मैंनस 30-40 तक भी जाता है मैंनस 12 पर हमने काम किया तो पुछ से यही शिक्षा मेली कि अधर कथिन परिस्थितियां हो लेकिन आपका होसला हो आप उसको भी निकाल रहा है यही कहना क्या है वंड़फुल तो आप दिली से जोईन किया है तो हमारे परोसी आप तो प्रियंकर जी आप क्या कहना चाहती थी चार-पांच सालों से मैं तो कुछ एसा काम करूँ इसे मैं अपने बच्चों का भी कर सकूँ घर का भी द्यान रख सको और कोई प्रेशर नाव काम का और मेर को मैं कभी सोचु स्कूल खोल लेती हूं बच्चों का जो किज जी वगरा होता है जैसे तो कभी अपैकल्स का ले ले लेती हूं बच्च समझ नहीं आ रहा था पर बन में बहुत चाहती कुछ ऐसा करूं पर इस लॉग्डोन की वज़े से बगवान ने मेरे पे इतनी क किने से लुग को इस सब दे दिया मुझे सुच थैसे लोग जो इतनी ज्यदा परेशानी मेरे मन करता है कि मैं क्या करूं के लिए तो आज है कोशिछ करोंगी कि σI खबे एप, अपने अपने आ पने आप करूं कि किसी थोड़ी बहुत हैं मिला तो अब फ hanp करते हूं मैं र जो चाहा वो बगवान देता जा रहा है ता चोड को बिलकुल और और कॉन शेयर करना चाहता है प्रियंका जी नमस्ते माम शुरुती बात कर रही हुए हां जी शुरुती जी हां मैं अचली मैं अभी लॉक्डाउन में यही सोच थी कि मुझे कुछ ऐसा सीखना है जिससे मेरे को मतलब हेल्ट रिलेटेड भले और कुद की खुद की फैमिली की क्योंकि मैं जोइन फैमिली में हूँ अचल मेरे दिवाली मेरे दिमाग के अंदर थोड़ा कन्फर्मेशन से कहते हैं ज्रड निश्य जैसा हो गया कि मुझे कुछ सीख नहीं है मुझे कुछ सीख नहीं है लेकिन फोर से मिल रहा था अचली संबर के अंदर हमारी कुछ मीटिंग हुई थी ऐस पर सामाजिक वे में तो म मेरे फ्रेंड की बहन जिनको मतब कभी हम लोग ऐसे बैठते नहीं है वो अचानक से मेरे बाजु में बैठ गई उनके साथ में अचानक से मेरा यह दिसक्रशन हुआ और उन्होंने अचानक से मुझे कोई लिंक को फोवर्ड की और मैं यह एक्रिशर की क्लास्स और आपके क्लासे से जॉइन हो गई थी मतब कहने के रहे शौट पिरेड में हुआ लेकिन मैं सोचा वो मेरे को सिल हुआ है तो कितने लोग हैं जिनोंने लोग डाउन में कुछ सोचा वो पूरा हो गया मेरे का से बहुत सारे लोग हैं क्योंकि मैं मैंने लोग डाउन में सोचा था कि म और बहुत ही सुन्दर लगता था ता ता तो जो एप्रिसेशन और ग्राइचिट्यूद दूसरों के लिए होता था मेरे को तो मैं एक दिन नर्सरी गई और नर्सरी में मैं पौदो को देख रही थी तो ऐसी बात करते करते एक व्यक्ति में गया जो कि डिजाइन करता था e Ass forgiveness app और वह तेट्र गारण को और वह और थेर्ष गारण और पर माय उसके देखिए कि उन्हों ने क्या क्यान बना आए या तो मुझे गए दो我也 कुछ कहना कि प्रेश जागांग हैं तो उन्होंने मेरा टेरेश गारण ऑक्तूबर में बना दिया थ तो दो तीन चीज़े काम करती हैं, Law of Attraction, हमारी फॉट्स की कोई कुछ कहना चाहा हो था? तो Law of Attraction काम तो करता है, पर उसकी कुछ elements होते हैं, जो काम करते हैं, अगर हम उन्हें elements को समझेंगे, तो हम Law of Attraction का इस्तमाल बहुत अच्छे से कर सकते हैं, तो कल हमने gratitude की बात करी थी, जब हमारे मन में gratitude होता है, तो वो है एक positive उर्जा, positive energy क्रिएट कर देता है, और हमारा vibration, क्योंकि इस धर्ती पे कल हमने बात करी थी, हर चीज vibration है, हर चीज उर्जा में है, तो जो Law of Attraction है, उसमें आप समझें कि जो उर्जा है, जो thought energy है, जो शब्द की उर्जा है, जो शब्द हम मन में सोचते हैं, वह भी एक उर्जा है, वो उर्जा प्रड्यूस करत जाती है, और उस शब्द को हम बार-बार रिपीट करते चले जाते हैं मन में, उसके साथ emotions हैं, उसके साथ भाव जुड़े हैं, तो वह manifest होता है, क्योंकि ये पूरा ब्रह्मान जो है, उर्जा जो है, एक physical form लेती है, जो उर्जा है, वो physical form ले रही है, फिर physical form फिर उर्जा में convert हो जाती है, इसको ऐसे समझें, कि प्राणी एक आत्मा रूप होता है, आत्मा शरीर लेती है, और फिर शरीर से वो सारे भातिक सुख भोगती है, और फिर जब वो मरती है, तो फिर वो non-physical हो जाती है, तो हर चीज, जो vibration है, वो manifestation में convert हो जाती है, ये law of physics है, तो law of physics कह जाती है कि matter, matter जो है, जो भी physical form है, matter यानि जो भी physical चीजे हैं, वो दो तरीके से exist करते हैं, vibration form में भी exist करती है, और वो physical matter form में भी exist करती है, तो जो atomic bomb है, वो क्या है, atoms यानि physical form को इकठा करके, उसको ऐसे circumstances में डाल दिया गया कि वो energy में convert हो जाता है, है वो atomic energy, atomic मतला atom से, यानि पदार्त से बनी हुई, physical form से बनी हुई, atomic energy है, जो non-physical उर्जा का ना आले, वो कर लेती है, तो जो electricity है, atomic energy से आप electricity भी बना सकते हो, और atomic energy से आप bum भी बना सकते हो, am I right? atom bombs अपने सुने हैं, दुनिया को डराता रहता है, पाकिस्तान अक्सर डराता रहता है, atom bomb डाल देंगे, हिंदुस्तान, अमेरिका डराता है, तो पर लेकिन इस atomic energy से, हम creation भी करते हैं, आजकल electricity बन रही है, atomic energy से, तो atomic energy जो है, यह उर्जा जो है, हमारा शब्द भी एक atomic उर् इस शब्द से हम उर्जा जेनरेट कर सकते हैं, manifestation कर सकते हैं, अच्छी manifestation भी कर सकते हैं, और बुरी manifestation भी कर सकते हैं, तो अभी तक हमने अच्छी बातें करी हैं, पर negative energy से हम क्या-क्या create कर लेते हैं, यह भी हम चर्चा करेंगे,